नमस्कार साथियों, प्रस्तुत है hundred percent perfect इको क्लब का गठन, इको क्लब के गठन का प्रारूप शासनादेश के अनुसार। साथियों, प्रत्येक राजकीय विद्यालय में इको क्लब का गठन होना बहुत ही अनिवार्य है, क्योंकि सत्र 2024-25 में इको क्लब द्वारा प्रत्येक माह गतिविधियां विद्यालय में होनी है, जिनके लिए धनराशि हमारे पीएफएमएस अकाउंट में प्रेषित की गई है और अभी आगे और भी की जाएगी। किस्तों में ये धनराशि हमारे खातों में आ रही है। तो जैसा कि हम सभी शिक्षक साथियों को पता है कि जो भी धनराशि हमारे विद्यालय हेतु आती है उनका ब्यौरा तैयार करना बहुत ही जरूरी होता है और वो भी एकदम परफेक्ट। मैंने बहुत सी वीडियो देखी हैं इको क्लब के गठन से संबंधित, परंतु जो शासनादेश में निर्देश दिए गए हैं उसके अनुसार कोई भी ऐसी वीडियो मुझे नहीं मिली जिसमें परफेक्शन हो, पूर्णतः शासनादेश के अनुसार इको क्लब का गठन किया गया हो। इसीलिए इस वीडियो को बनाकर अपने सभी शिक्षक साथियों के लिए प्रेषित कर रही हूँ, शेयर कर रही हूँ। साथियों, आप यहाँ पर जो प्रारूप देख रहे हैं वो शासनादेश के एक एक बिंदु के अनुसार एकदम परफेक्ट है। अभी आपको डिटेल में यह गठन दिखाया जाएगा। ये सिर्फ जो विद्यालय के प्रधानाचार्य से लेकर छात्र छात्राओं तक का जो गठन किया गया है, जो निष्कर्ष है, वो आपके सामने स्क्रीन पर शेयर किया जा रहा है। इसके बाद कैसे इसका गठन होना है, एजेंडा से लेकर बैठक की कार्यवाही तक और उसके उपरांत प्रत्येक कक्षा अध्यापक को भी एक एक रजिस्टर अपने सदन के अनुसार तैयार करना है, वो भी आपके साथ अगली वीडियो में शेयर किया जाएगा। साथियों, इस अभिलेखीकरण की पीडीएफ लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से मिल जाएगी। सबसे पहले देखिए किस तरह से हमने एजेंडा लिखा है। हमारा शासनादेश जुलाई माह में प्रेषित किया गया था हमारे जनपद में, इसीलिए इसका गठन अगस्त में हमने किया है, क्योंकि जुलाई के दौरान हम अवकाश पर थे। अब यहाँ पर किस तरह से एजेंडा निकाला है देखिए। दिनांक 8 अगस्त 2024 हाउस सदन हाउस के आधार पर इको क्लब का गठन एजेंडा। महानिदेशक स्कूल शिक्षा एवं राज्य परियोजना निदेशक कार्यालय समग्र शिक्षा उत्तर प्रदेश के अंतर्गत भारत सरकार के पत्रांक आठ इक्कीस दो हजार तेईस ई ई बारह दिनांक सत्रह नवंबर 2023 के माध्यम से विद्यालयों में इको क्लब की गतिविधियों के आयोजन हेतु प्रत्येक सरकारी विद्यालय में इको क्लब का आयोजन किया जाता है। राज्य सरकार ने सत्र 2024-25 में आदेश, सॉरी, राज्य सरकार के, यहाँ ने नहीं के, सत्र 2024-25 में आदेश क्रमांक पत्रांक और यहाँ पर इस तरह से ये पत्रांक संख्या डाल के दिनांक 22 जुलाई को, 22 जुलाई को हमारे जनपद में इस गठन के लिए, या हो सकता है कि हमको ये 22 जुलाई को प्राप्त हुआ हो शासनादेश अपने ब्लॉक स्तर पर, तो के अनुसार कल दिनांक 9 अगस्त 2024 को प्राथमिक विद्यालय खरगातीपुर में इको क्लब का गठन किया जाएगा। अतः सभी शिक्षकों, अभिभावकों, छात्र छात्राओं की उपस्थिति अनिवार्य एवं प्रार्थनीय है। और यहाँ पर इस तरह से प्रधानाध्यापक के हस्ताक्षर। आगे देखिए गठन की कार्यवाही। Eco clubs for mission life. आज दिनांक 9 अगस्त 2024 दिन शुक्रवार को प्राथमिक विद्यालय खरगातीपुर में इको क्लब का गठन किया गया। क्लब का नेतृत्व प्रधानाध्यापिका श्रीमती Vijay lakshmi जी द्वारा किया गया। सभी छात्र छात्राओं, शिक्षक शिक्षिकाओं एवं अभिभावकों की उपस्थिति में इको क्लब का गठन निम्न प्रकार किया गया।
यहाँ पर देखिए, श्रीमती Vijay lakshmi जो कि प्रधानाध्यापिका हैं, ऐसे ही किसी भी विद्यालय में प्रधानाध्यापक या इंचार्ज प्रधानाध्यापक यानी प्रभारी शिक्षक, ये क्लब प्रभारी के रूप में यहाँ पर नियुक्त किए जाएंगे। उसके बाद एक सहायक शिक्षक, नोडल शिक्षक जिसको हरित शिक्षक बोला जाएगा, यहाँ पर श्रीमती ट्विंकल गुप्ता जी नोडल शिक्षक के रूप में नियुक्त की गई हैं, जिनको हम नोडल शिक्षक या हरित शिक्षक यहाँ पर अंकित करेंगे, लिखेंगे। अब आगे देखिए, जैसा कि शासनादेश में अंकित है कि पांच सदन बनेंगे और चूंकि हमारा विद्यालय प्राथमिक विद्यालय है इसलिए इसमें पांच कक्षाएं हैं, पांच क्लास हैं, तो यहाँ पर प्रत्येक क्लास को एक एक सदन बना दिया गया है। कक्षा एक पृथ्वी सदन, कक्षा दो जल सदन, कक्षा तीन वायु सदन, कक्षा चार आकाश सदन और कक्षा पांच अग्नि सदन। तो यहाँ पर सदन बन गए हैं। आगे देखिए, इस पूरे प्रारूप को समझते हैं। यहाँ पर क्लब प्रभारी प्रधानाध्यापक का नाम, नोडल शिक्षक जो हरित शिक्षिका हैं उनका नाम और कैप्टन गगन छात्र कक्षा पांच का, यानी ये तीन लोग जो हैं वो इस क्लब के मुख्य हैं, जिसमें प्रधानाध्यापक, सहायक शिक्षक और कैप्टन। आगे देखिए, इको क्लब में पांच सदन बनाए गए हैं। ठीक है, इतना पहले ही बता दिया गया है क्लास के अकॉर्डिंग, कक्षा एक, दो, तीन, चार, पाँच, और यहाँ पर इन कक्षाओं के सदन को इस तरह से नाम दिया गया है, पृथ्वी सदन, कक्षा एक पृथ्वी सदन। आप पूरा एकदम सीक्वेंस से देख सकते हैं किस तरह से क्या-क्या यहाँ पर ग्राफ करके कैसे अंकित किया गया है। और कक्षा दो जल सदन, कक्षा तीन वायु सदन, कक्षा चार आकाश सदन, कक्षा पांच अग्नि सदन।
अब यहाँ पर सदन बन चुके हैं। उसके बाद हर एक सदन के जो कक्षा अध्यापक हैं, उनको कक्षा समन्वयक बनाना है, जैसा शासनादेश में अंकित है। तो कक्षा एक की जो कक्षा अध्यापिका हैं, वो है श्रीमती Vijay lakshmi जी, इंचार्ज प्रधानाध्यापिका भी हैं। और कक्षा दो की जो कक्षा अध्यापिका हैं, वो है श्रीमती रजनी जादौन जी, जो सहायक अध्यापक हैं। और कक्षा तीन की जो कक्षा समन्वयक हैं या कक्षा अध्यापिका हैं, जिनको कक्षा समन्वयक बनाया जाएगा, वो है श्रीमती ट्विंकल गुप्ता जी, सहायक अध्यापक। और कक्षा चार में कक्षा समन्वयक श्रीमती रामश्री जी, जो शिक्षा मित्र हैं। कक्षा पाँच में कक्षा समन्वयक श्रीमती नीलम जी, जो शिक्षा मित्र हैं। ठीक है, अब इसके बाद नीचे आता है सदस्यों का नंबर, सदस्यों की बारी। तो कक्षा समय समन्वयक के नीचे ध्यान से देखिए, यहाँ लिखा गया है सदस्य सदस्य। हर क्लास में सदस्य हमें लेने हैं कक्षा एक से लेकर पाँच तक। अगर आप जूनियर विद्यालय में हैं तो आप कक्षा एक से, सॉरी, कक्षा छः, सात और आठ में बच्चों को पचास पचास परसेंट वर्गीकृत करके उनमें भी आपको ये पांचों सदन बनाने हैं। आपके साथ जूनियर विद्यालय की जो पंजिका है इको क्लब गठन की, वो भी बहुत जल्द ही आपके साथ शेयर की जाएगी। अभी ये प्राइमरी स्तर की बनाई है, आप इसकी हेल्प से जूनियर भी बना सकते हैं। और वहाँ पर अगर दो शिक्षक हैं या तीन शिक्षक हैं तो ए, दो सदन एक शिक्षक के नीचे आ जाएंगे, एक शिक्षक के अंतर्गत आ जाएंगे। अगर दो शिक्षक हैं तो जो इंचार्ज प्रधानाध्यापक हैं या प्रधानाध्यापक हैं उनके अंतर्गत दो सदन जाएंगे और जो सहायक हैं उनके अंडर में तीन सदन आएंगे। इसी तरह से अगर तीन शिक्षक हैं जूनियर स्कूल में तो एक सदन जाएगा प्रधानाध्यापक के पास और दो दो सदन जाएंगे दो अन्य सहायक अध्यापकों के पास। इसके अतिरिक्त अगर विद्यालय आपका कंपोजिट है तो उसी के अनुसार आप सदनों का विभाजन कर लीजिए। और चलिए अभी हम इसको कंटिन्यू करते हैं और जूनियर की जो पंजिका है उसको भी हम बहुत जल्दी आपके साथ एक या दो दिन में शेयर कर देंगे।
बनाकर। तो अभी इस पर कंसंट्रेट कीजिए। यहाँ पर देखिए हमने प्रत्येक क्लास से 50% बालिका और 50% बालक यहाँ पर सदस्य के रूप में लिए हैं, जो बच्चे शत प्रतिशत उपस्थित रहते हैं और जो बच्चे अपनी इच्छा से, स्वेच्छा से इस गठन में आने के लिए तैयार थे, उनमें से हमने कुछ बच्चों को यहाँ पर लिया है। कैसे? ये कक्षा एक का सदन चल रहा है, पृथ्वी सदन चल रहा है। इसमें देखिए सदस्य ये बालक हैं, बालक सदस्य एक दो तीन चार, इसी तरह से चार बालिका सदस्य हैं। ऐसे ही कक्षा दो में भी हैं। इसमें हमने पांच बालक और पांच बालिका ली हैं कक्षा दो में। कक्षा तीन में भी पांच बालक और पांच बालिका हैं और एक दो तीन चार पाँच, इसमें एक बालिका कम है, उसको ऐड किया जाएगा। और कक्षा चार में भी पांच बालक पांच बालिका और कक्षा पाँच में भी पांच बालक पांच बालिका। आप शासनादेश को ध्यान से पढ़ें, तब आपको यही एकदम डिक्टू यही मिलेगा कि कैसे हमें प्रभारी, हरित शिक्षक या कैप्टन या कक्षा समन्वयक या सदस्य बनाने हैं। तो अब यहाँ पर आप देख सकते हैं प्रत्येक सदन के नीचे हस्ताक्षर है। ये पृथ्वी सदन कक्षा एक के नीचे यहाँ पर कक्षा समन्वयक के हस्ताक्षर हैं और ये जल सदन कक्षा दो के नीचे हस्ताक्षर हैं कक्षा समन्वयक के। ठीक इसी तरह से कक्षा तीन यानी वायु सदन के नीचे हस्ताक्षर हैं कक्षा समन्वयक के। कक्षा चार आकाश सदन के नीचे भी कक्षा समन्वयक के हस्ताक्षर हैं और कक्षा पाँच कक्षा समन्वयक के हस्ताक्षर हैं। तो ये तो प्रारूप है, आप इसको देखकर ऐसे बना लीजिए। इसके बाद हमको क्या करना है वो भी समझ लीजिए। ये जो सदन पांच बने हुए हैं, इन पांचों कक्षा समन्वयक को एक एक पंजिका अपनी तैयार करनी है और उस पंजिका में जिसका जो सदन है वो सदन लिखा जाएगा। कि जैसे कि कक्षा एक पृथ्वी सदन है तो पृथ्वी पृथ्वी सदन की पंजिका Vijay lakshmi जी जो कि कक्षा समन्वयक हैं उनको बनानी है। आपके साथ एक एक सदन की जो पंजिका तैयार की जाएगी हमारे विद्यालय में वो भी आपके साथ शेयर कर दी जाएगी।
और इसके अलावा जो शासनादेश में गतिविधियां दी हैं माहवार यानी मंथ मंथ वाइज, उनको आप अगर चाहें तो अपनी इसमें पंजिका में अंकित कर सकते हैं, और नहीं अगर अंकित करना चाहते हैं तो शासनादेश की पीडीएफ आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से आपको पूरे शासनादेश की पीडीएफ मिल जाएगी, जिसमें कि गतिविधियों का मासिक कैलेंडर भी इंक्लूड है। आप उस पीडीएफ से आप उसको अपना फोटो स्टेट करवा सकते हैं, निकलवा सकते हैं और इसमें पंजिका में गतिविधियों के कैलेंडर को पेस्ट कर सकते हैं। आगे देखिए, इसके गठन के बाद ये जो शासनादेश में इको क्लब के बारे में बताया गया है, इसमें कुछ पॉइंट्स लिखे हुए हैं, आप इनको देख लीजिए। आप पीडीएफ से इसको देख के लिख लेना, शासनादेश की पीडीएफ से देखकर भी लिख सकते हैं आप, और आप इसमें से भी लिख सकते हैं। आप यहाँ देख रहे हैं, ये मैंने पहले गठन किया था लेकिन ये सही नहीं लगा, तो ये इसको मैंने कट नहीं किया है, ये भी गठन है, बट ये मुझे सही नहीं लगा शासनादेश के अनुसार, तो आप इसको ना लिखें। अब देखिए इको क्लब के उद्देश्य, इसके बाद इको क्लब का स्कूल में जो कार्य है वो क्या-क्या है, इनको मैं अभी डिटेल में नहीं पढ़ रही हूँ क्योंकि वीडियो बहुत बड़ा बन जाएगा। ये इसका जो गतिविधि का कैलेंडर है उससे आप पीडीएफ से इसको साफ-साफ लिख सकते हैं। वीडियो को पॉज करके आप, मैंने कुछ पॉइंट्स यहाँ लिखे हैं जो महत्वपूर्ण कार्य हैं, उनको आप यहाँ पर लिख देख सकते हैं और अपनी कॉपी में भी लिख सकते हैं। एक बार फिर से बता रहे हैं साथियों, इस गठन का पूरा अभिलेखीकरण आपको पीडीएफ लिंक में मिल जाएगा, आप वहां से भी इसको डाउनलोड करके लिख सकते हैं।
और साथियों, ये पूरा इको क्लब का गठन करने के उपरांत ये है शपथ ग्रहण समारोह। तो यहाँ पर इस तरह से इस फॉर्मेट को लिखना है। और चूंकि ये यहाँ पर आ, मैंने कैप्टन का नाम लिख दिया है, बट यहाँ पर प्रभारी का नाम लिखा जाएगा जो प्रधानाध्यापक हैं, और बाकी सभी लोग साथ में शपथ लेंगे। और इस तरह से जितने भी लोग इसमें हैं उसके हस, उनके हस्ताक्षर होंगे। इधर ये कक्षा समन्वयक जो हैं उन सभी लोगों के हस्ताक्षर हैं और यहाँ पर कुछ बच्चों के हस्ताक्षर हैं, अभी कुछ बच्चों के हस्ताक्षर बाकी भी हैं। तो साथियों, एक एक बार फिर से आपको बता दें, सभी कक्षा समन्वयक को एक एक रजिस्टर देना है और सदन के अनुसार इसमें क्या गतिविधियां मासिक करानी है क्लासों में, वो सभी गतिविधियों का रजिस्टर आपके साथ शेयर किया जाएगा। साथियों, आपको हमारा ये गठन कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइए। और इसी तरह से जितने भी महत्वपूर्ण अभिलेख हैं हम आपको समय रहते, समय से पूर्व उपलब्ध कराते रहेंगे और बहुत शीघ्र ही आपको नवीन प्रबंध समिति गठन का अभिलेखीकरण शेयर किया जाएगा। अगर आप हमारे चैनल के लिए नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।